ओला मुई बुएनास कैसे हैं आप सब आई होब ठीक होंगे तो आज मैं आपके लिए लेक्टर नमबर सिक्स ठीक है प्रोनॉम्ब्रेस प्रोनॉंस इस चैप्टर की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि प्लीज अगर किसी ने मेरे प्रीव करूंगी मुझे एक दो लोगों के मैसेज भी आये हैं ठीक है आप भी अपना कॉमेंट लिख सकते हैं नीचे डाल सकते हैं कॉमेंट बॉक्स में और मैं पढ़ूंगी और उसका आंसर क्वेरी वले सेक्शन में दूंगी ठीक है तो यह हमारा वीडियो जो है प्रोनॉम्रे सीखता है ना कि हमें बस लाइन्स बनानी आजए हमें संटेंस बनाने आजए तो आज हम वो काम करेंगे हम संटेंस बनाएंगे और आज के बाद हर वीडियो में बनाएंगे संटेंस ठीक है तो बढ़ते हैं देखते हैं प्रोनॉम्रे परसोनाल अब यहां पर मैंने हिंदी में भी translation किये, English में भी किये जिने English में better समझ आती है, English में देख ले, जिने Hindi में better समझ आती है Hindi में देख ले, ठीक है ये सारा मैं आपको अच्छे से बताऊंगी थोड़ा long है आज का process तो ध्यान से सुनियेगा, अब यो है मैं, तू या उस्तेध हुआ तू, तूम या फिर आप ठीक है, जैसे हम किसी को तू करके बोलते हैं, अगर हमसे छोटा हो या हमारा बहुत जादा friendly हैं उससे, तो तू करके बोलते हैं और आप बोलते हैं, हमसे बड़े को तो उस्तेध लगेगा आपके लिए अब यहाँ पर मैंने आप ब्रैकेट में क्यू रखा है उस्तेध मैंने लिख दिया ब्रैकेट में नहीं रखा बर रखना चाहिए था उस्तेध यहाँ पर लोग ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं बुलवाना, ठीक है अगर आप किसी बुज़ग को देखके उस्तेध कहेंगे तो उसे बुरा फिल होगा कि अरे बापरे मैं मेरे को मतलब यह इतना बुढ़ा कह रहा है वो एक तरह से अपनी इंसल्ट मानते है ठीक है, इसमें कुछ बुरा ही नहीं कुछ अच्छाई नहीं कि उनकी अपनी थिंकिंग है ठीक है, और तू बुलाना वो पसंद करते हैं बुड़े से बुड़ा भी, तू बुलवाना पसंद करते है ठीक है, किसी किसी को बोल सकते हैं, हम जैसे कि बहुत ही कोई बुज़ूर्गों तो अच्छा नहीं लगता फिर भी अगर वो टोक है तो आप तू ही बुलाईएगा ठीक है अगर वो कहे कि नहीं नहीं मुझे उस्तेद नहीं बुलाना तो आप तू ही बुलाईएगा तो यो हुआ आई, मै, तु या उस्तेद हुआ तुम, आप या फिर यू घेक है इल, या हुआ वो, वो मतलब की थर्ड पसंद ही, शी, या इट ठीक है नौसोत्रोस हुआ हम सब और नौसोत्रास लड़कीओं के लिए ठीक है ठीक है, उस्तेदेस भी हुआ आप सब, ठीक है, जैसे वही, मैंने बताया कि अगर बहुत ज़्यादा बुजर्ग लोग हैं आपके सामने दो, तीन या दस, ठीक है, एक से ज़्यादा होने चाहिए, तो उस्तेदेस, तुम सब, एयोस और एयास हुआ, वो सब, ठीक है, वो सब मींज दे, अब यहाँ पर मैंने लिखा है, प्रिमेरा, सेगुंदा, तरसेरा, परसोना, प्रिमेरा, सेगुंदा, तरसेरा, परसोना, प्लूराल, यह क्या हुआ, यह हुआ, आपको अगर याद होगा, हमने चप्टा फोर में पढ़े थे numbers है ना और numbers में था ordinalis तो ordinalis numbers लिखे हैं यहां पर मैंने primera persona, seconda persona, thirda persona ठीक है अब यह क्या हुए? primera means first person हर कोई जो भी बात कर रहा है मेरे लिए मैं first person हूँ, आपके लिए आप first person है ठीक है? हर कोई first person अपने लिए है second person वो होता है जो जिससे बात कर रहे होते हैं for example, मेरे लिए मैं first person हूँ second person मेरी ममा है जिनसे मैं बात कर रही हूँ और third person है मेरा भाई जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं ठीक है? तो first person हुई मैं मेरे लिए second person मेरे ममा जिनसे मैं बात कर रही हूँ ठीक है directly और third person हुए मेरा भाई मेरा भाई जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं ठीक है तो यह जो second person है यह हमेशा direct में रहता है direct contact में ठीक है अगर मैं किसी से directly बात कर रही हूँ तो वो ही second person हो सकता है ठीक है okay first person plural plural ठीक है मैंने यहाँ पर लिखा है primera persona plural मतलब की primera persona again आगी मैं और मेरे साथ और भी बहुत सारे for example 10-15 students हैं और वो सब teacher या फिर principal के पास गए हैं अपनी कोई शिकायत लेके तो हम कहते हैं न हम सब लेके आए हैं एक शिकायत तो यह नोसोत्रोस वाली या फिर नोसोत्रास वाले हम सब हैं ठीक है first person plural क्योंकि बहुत सारे हैं वो नोसोत्रोस लड़कों के लिए नोसोत्रास लड़कीओं के लिए मैंने पहले भी बताया मतलब वो सोत्रोस के पास या फिर उस्तेदेश के पास आप सब के पास ठीक है हम सब शिकायत लेके आए हैं तुम सब के पास वो सब की या फिर उन सब की ठीक है उन सब की शिकायत लेके आए हैं वो सब एयोस वो सब ठीक है और एयास वो सब फीमेल जेंडर ठीक है अब इन तीनों में क्या है कि यहां पे लड़के का जेंडर लड़की का लड़के का लड़की का और यहां पे भी लड़के का और लड़की का अलग अलग है अब अगर एक ग्रूप क्योंकि स्टूडेंट्स हमेशा ग्रूप में दोनों होते हैं लड़के भी होते हैं तो हमेशा अगर हमने सब स्टूडेंट्स को एक ही ग्रूप में ग लगा, नो सोद्रोस, वो सोद्रोस और एयोस में भी, ठीक है अब देखते हैं, next, don't worry अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहे हैं, मैंने आगे इसके examples दिये हैं, वो बहुत easy होंगे समझने में, ठीक है next बढ़ते हैं pronouns, ठीक है यहाँ पर मैंने यहाँ पर फिर से Hindi translation दिये, English translation दिये ठीक है में means मुझे, मी जैसे कहते हैं look at मी, मुझे देखो मुझे, look at मी मीरा मे, मीरा मे, या फिर मे, मीरा ठीक है, वो हम बाद में बढ़ेंगे क्योंकि ये verbs के साथ लगती है तो verbs हम अगले चैप्टर में पढ़े ही रहे हैं तो हमें फटा-फट आ जाएंगी lines बनानी है ते means तुझे तुझे दू एक चोकलेट यू शुड आइ गिव यू चोकलेट, ठीक है ते दोई, उन चोकलाटे ले, ला, या लो उसे, ठीक है उसे दो चोकलेट ले दास इल चोकलाटे, ले means हो गया प्रणावन, दास होगी वर्ब जो हम कल करेंगे, ठीक है गिव हिम, ओ गिव हर अ चोकलेट, ठीक है नोस, मीन्स हमें, हमें दो एक चोकलेट नोस दास, उन चोकलाटे अस, गिव अ चोकलेट ओस, तुम्हे ठीक है, यह ज़्यादातर कुष्टन में आएगा, क्या मैं तुम्हें चोकलेट दूँ, क्या तुम्हें चोकलेट चाहिए ठीक है तो ओस यू, लेस, लास और लोस, अगें लड़का, लड़की और लो लगता है या लोस लगता है, जब जेंडर या तो हम बताना नहीं चाते कि वो क्या है, ठीक है, निट्रली बात करते हैं, या फिर उसका जेंडर एक्स्प्लेइन ही ना कर सके, ठीक है या फिर वो दोनो जेंडर में आता हो तब लगाते हैं low या फिर loss same, le लगेगा लड़के के लिए और less बहुत सारे लड़कों के लिए la लगेगा लड़की के लिए और last बहुत सारे लड़कियों के लिए और low या loss without gender ठीक है तो यह है में मुझे और next जो है वो भी इससे similar ही है काफी तो बढ़ते हैं देखते हैं क्या है ओके अब यहाँ पे भी देख़िये same है में और ते ले है या la या low नहीं है ठीक है la या low आएगा नहीं यहाँ पे नॉस है औस है से फिर again और लेस है ठीक है तो यहाँ पे है myself जैसे मैं कहते हूं myself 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 और फिर मेरा नाम लेती हूँ myself, man, yourself whatever your name is ठीक है, तो मे, ते, ले या फिर से लगता है या no, slow, say, less ये लगता है जब हम अपने बारे में या तो कोई बात कर रहे है ठीक है, कि हम अपने बारे में बात कर रहे है, या फिर हम कोई काम खुद से खुद के लिए कर रहे है, मतलब उसमें किसी second person की involvement ना हो ठीक है, directly या indirectly तो मैं खुद से चली जाओंगी घर, ठीक है तो अब यहाँ पे आएगा मैं myself, ठीक है, खुद से कुछ काम खुद के लिए ही करना तो मैं खुद से या तुम खुद से ये काम कर लोगे तो yourself, ठीक है मतलब इसका ये मतलब नहीं है कि मैं खुद से हर बार लगाना ही है जरूरी, मतलब ये एक सिर्फ understanding के लिए है कि यहाँ पे किसी तीसरे person की या दूसरे person की involvement नहीं है ठीक है, अगर you के लिए है आपके लिए है तो आप खुद से ये काम करें हो, इसमें किसी दूसरे person की involvement नहीं है, मैं खुद से करी हूँ इसमें किसी दूसरे person की involvement नहीं है ठीक है, for example मैं पेईनो मैं पेईनो मतलब मैं कंगी कर रही हूँ, अब मैं कंगी कर रही हूँ अपने आपकी, ठीक है, तो इसमें मुझे explain करने की जरूरत नहीं है, कि मैं अपनी कंगी कर रही हूँ, जब मैंने कह दिया मैं पेईनो, मतलब मैं खुद से, खुद के लिए कर रही हूँ, कंगी, ठीक है कंगी करने को कहते हैं पेइनार तो अब यहाँ पे ते और से क्यों अलग हुआ सॉरी से और ले क्यों अलग हुआ क्योंकि वो उनके लिए था मुझे तुझे उन्हे राइट और ये है खुद से वो खुद से कर रही है अपनी कंगी तो से पेइना सेपिना, मतलब हमें समझ आ जाएगी कि वो खुद से, खुद की कंगी कर रही है, ना तो उसकी कंगी कोई कर रहे हैं, ना तो वो किसी की कंगी कर रही है, नहीं, इसमें तीसरे या दूसरे किसी परसंद की involvement नहीं है, खुद से, खुद के лिए ठीक है नोस भी सेम है उस भी सेम है वो सब खुद से खुद के लिए ठीक है नोस पे इनामोस लाइक हम सब अपनी अपनी गंगियां खुद कर रहे हैं ठीक है उस पे इनाइस आप सब अपनी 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 गंगियां खुद कर रहे हैं और बाल बना रहे हैं जिसे कहते हैं और से पेइनान या फिर लेस अब यहाँ पर थोड़ा हट के आजेगा वो मैं आपको बाद में फिर से बताऊंगी किसी और एक्जेंपल को लेके ठीक है बट यहाँ पर लेस और ले जो है थोड़ा हट के आजेगा जब हम खुद से समाग पर प्रेशर डालने की नहीं ज़रूरत जब हम टॉपिक्स बनाएंगे इन पर लाइन्स बनाएंगे तो हमें खुद बखुद अंडरस्टेंड हो जाएगा ठीक है यहाँ पर क्लियर हो गया अब यहाँ पर जो मैंने एक्जेंपल दिये वो देखते हैं थोड़े से प्लीज देख लेजिए प्लीज ओके तो संटेंसे की तरफ बढ़ते हैं देखते हैं कौन से कौन से संटेंसे हमने लिए हैं चले नेक्स वीडियो युष्व अनस चीकश तो अब यहाँ पर चीकश हैं लड़के हैं इसलिए मैंने न।स तरोस लगाया न।स तम सब लड़किया हो ठीक है वसोत्रास और वसोत्रोस नोसोत्रोस अब अगर यहां पे मैं चीको को हटाके चीकास कर दूँ तो यह नोसोत्रास हो जाएगा और यहां पे अगर मैं चीकास को हटाके चीकोस कर दूँ तो यहां पे वसोत्रोस हो जाएगा same यहाँ पे ayos on unos chicos वो सब कुछ लड़के हैं ठीक है यह कुछ हुआ unos मतलब हम exactly नहीं बता रहे हैं कितने ठीक है unos मतलब कुछ लड़के हैं जैसे हम कहते हैं unos chicos ठीक है तो ayos on unos chicos और अगर यहाँ पे मैं हटाके चीकास कर दूँ तो यहाँ पर एयास हो जाएगा most important फिलहल हमारे लिए ये वला है ठीक है ये वला तो ये हमें समझना बहुत जरूरी है क्योंकि ये वर्ब में बहुत जरूरी है समझना ठीक है प्रणाउम लगानी है अब जब आगे तो ये वर्ब में ज़ादा जरूरी है ये मैंने आपको एक्जामपल बाकी भी दिये में गुस्ता ला इस्पानिया मुझे ठीक है में ये मुझे वाला है स्पेन पसंद है ते गुस्ता ला इस्पानिया क्या तुम्हें स्पेन पसंद है अब हमें हम दूसरे परसन को मतलब second person को ये तो बोल नहीं सकते कि तुझे स्पेन पसंद है अगर उसे पसंद है तो उसे पता ही होगा तो हम उसे पूछ सकते हैं क्या तुझे स्पेन पसंद है similarly, ले गुस्ता मतलब उसे नोस गुस्ता मतलब हमें उस गुस्ता मतलब तुम है और ले यस गुस्ता मतलब उन है ठीक है यहाँ पर मैंने एक अलग से example लिया पहले मैंने आपको पीनो वाला बाल बनाने वाला कंगी वाला ग्षम्पल दिया था अब यहाँ पर मैं बोल रही हूँ नहीं नहीं बोलते हैं Myself, Aveline. में यामो, Aveline. ते यामा स्ख्वान. पूछ रहे हम उसे, ठीक है? ते यामा स्ख्वान. क्या तुम्हारा नाम ख्वान है? Yourself, ख्वान. से यामा मोनिका. ठीक है? उसका नाम मोनिका है. हरसेल्फ, मोनिका. और अगर यहाँ पे लड़के का नाम होता, तब भी से ही लगता. से यामा कार्लोस, या कुछ भी. नॉस या मामोस, हमारा नाम आना और लियो है. मतलब आरसेल्फ, आना एंड लियो. ठीक है? ओस या माईस, राउल यी दावीद. आरसेल्फ, राउल एंड दावीद. ठीक है? अब यहाँ पे खुद से खुद के लिए नहीं कर रहे हैं कुछ. वो खुद से खुद की, क्या करते हैं, इंट्रोडक्शन दे रहे हैं. ठीक है? करना नहीं है यहाँ पे कुछ. वो खुद से खुद का नाम बता रहे हैं कि यह हमारी introduction है से यामन आरियन ए सिया तो उनका नाम आरियन और सिया है तेमसेल्व आरियन और सिया ओके यह थोड़ा complicated है यह दोनों यह हम धिरे धिरे आगे करेंगे फिलहाल हम इस पे जादा ध्यान देंगे ठीक है आई होप आपको यह चैप्टर पसंद आया होगा समझ आया होगा अगर नहीं समझ आया है don't worry आगे हम और भी जादा इसके examples लेके आते रहेंगे lines बनाते रहेंगे ठीक है प्लीज आप मुझे comment ज़रूर करिए अगर कोई भी चैप्टर आपको समझ नहीं आ रहा है तो मैं उस पे दुबारा वीडियो बनाके डाल सकती हूँ उसे अच्छी तरह से बहुत ही detail में explain करके ठीक है फिलहाल हम मैं बार बार कह रही हूँ इस पे जादा ध्यान देंगे ये दोनों जो हैं ये हमें धीरे धीरे समझ जाएंगे ठीक है थोड़ा बहुत समझना है मतलब मुझे के लिए ये वाला है और अगर मैं खुद से कोई काम अपने लिए कर रही हूँ तो उसके लिए ये वाला है ठीक है तो I hope आप ऐसे ही मेरे चैनल को देखते रहेंगे सब्सक्राइब करते रहेंगे और आगे मेरी वीडियो ऐसे ही आपको नौलिज देती रहेंगी तो मिलते हैं अगले चैप्टर में तब तक के लिए अपना ध्यान